जो सनातन को गालियां दे रहे हैं, सनातन को खत्म करने की बात कर रहे हैं, दौःडार न चौबीस में उंख़त्म हो जाएंगे, उनका सब का मोक्ष हो जाएगा, उसमें कुछ भूद, पिसाच, राक्सस, ब्रमराक्सस बन करके और दूसरी तिसरी लोक में पहुंच जाएंगे जहां तक प्रश्ण है लोग जिस तरह से सनातन पर लांचन लगा करके उसे जातिवादी बताते हैं उसे भेद भाव और अन्याई वाला बताते हैं वो कुंठित बुद्धी वाले दुराग रही और किसी एजेंडे के तहट सनातन धर्म के खिलाब विदेशी ताकतों से कही प्रभावी तो हो करके या उनसे जिसको कहते हैं सुपारी ले करके सनातन धर्म को खतम करने की बात कर रहे है ब्राह्मन का अर्थ जाती नहीं है ब्राह्मन करता है जो अज्यान को मिटाए ख्षत्री करता है जो अन्याय को मिटाए और वहिशे करता है जो अबाव को मिटाए और शूद्र करता है जो अशुचिता को मिटा करके शूदिता के प्रतिमान घड़े कुमकार करता है घड़ वाला लोहार करते है लोही से काम करने वाला सुनकार करते है सोने का काम करने वाला दोभी का काम है दोने वाला तो भाई ये जाती सुचक सब्द नहीं है चातु वरेने मया सिस्टम गुण करम भाग से ये सब कर्म और योग्यता सामर्थी सुचक सब्द है तो मैं ये खुद क तो मैं ब्राह्मन भी हूँ कि मैं अन्याय को खत्म करने का काम कर रहा हूँ, मैं क्षत्रे भी हूँ कि मैं अन्याय से लड़ रहा हूँ, मैं वैश्य भी हूँ कि मैं सुचिता को प्रतिश्ठापित कर रहा हूँ, मैं सुनकार हूँ, मैं सोने जैसा बारत बनाने चाहता हूँ मैं कुमकार हूँ देश के चर्तिमान राश्टिमान का काम कर रहा हूँ और मैं धोबी भी हूँ लोगों के तन्मन जीवन के दाग धो रहा हूँ इसलिए ये हमारे भीतर के सामर्थ थे के जो सूचक सब्द थे उनको लोगों ने जातियों के रूप में स्विकार कर लिया ये सनातन का दोश नहीं है इस्त्री पुर्ष के नम पर सनातन में कोई दोश नहीं है जो सनातन पर दोश मन रहे हैं ये भारत विरोधी ये सनातन विरोधी और एक एजंडा के तहट हमारे रिशिरी शिकाओं की परंपरा को भारत और भारतियता को बदनाम करने का काम कर रहे है और भगवान इनको सबको सथबुद्धी दे और नहीं तो मैंने कहा ये देश, राजने तिक तोर पर सामजिक तोर पर बोधिक तोर पर उन सब के जबाब देने में सक्षम है और हम जबाब देंगे और अन्तताह ये सारे असुर सारे राक्षस प्राजीत होगे